हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों से बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आपके माइंड में कहीं ना कहीं ये डाउट ज़रूर से ज़रूर आया होगा कि सर हमारा जो Polytechnic Entrance Exam होने वाला है सर, उसमें मैथ्स में तो हमें रफ़ करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उस Rough Work को करने के लिए हमें अलग से रफ़ कॉपी पे या कुछ भी हमें प्रोवाइड कराया जाए कोई मटेरियल, या हम कहाँ पे करेंगे हमें बताइए। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे आपसे बात करने वाले हैं कि आप एग्जाम हॉल में Rough Work कैसे करेंगे, आपको पेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो सारी की सारी बातें इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। उसके पहले हम आपसे ये बोलें बच्चों की आज थ्री पी एम की जो आपकी क्लास थी वो मैं अटेंड नहीं कर पाया। उसका रीज़न क्या था कि आज लाइट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, लाइट नहीं है, इसके कारण हम वीडियो शूट नहीं कर पाए। तो डियर स्टूडेंट्स, उसके लिए हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे देंगे, एक Percentage का होगा प्रतिशतता का, दूसरा होगा Mensuration का। अगर आप लोगों ने इन दोनों चैप्टर में से किसी को भी नहीं पढ़ा है तो उसको जाकर के आप लोग पढ़ लीजिए, काफ़ी अच्छे से वहाँ पर मैंने उसको समझाया है, ठीक है। उसके अलावा दंगल की जो सीरीज चल रही है उसकी Playlist में, उसकी Playlist की लिंक भी मैं यहाँ पर दे दूंगा, उसमें से कोई वीडियो छूटा होगा तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। बाकी टेलीग्राम पर कुछ मटेरियल मैं अभी आपको सेंड करूंगा, उसको भी देख करके आप प्रिपरेशन कर लीजिएगा, ठीक है। तो बच्चों आइए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि आप अपने एग्जाम हॉल में क्या कुछ अलग से लेकर के जाएंगे Rough Work के लिए या आपको वहां से प्रोवाइड कराया जाएगा। तो सबसे पहली बात तो आप ये जान लो बच्चों कि आप कुछ भी अतिरिक्त एग्जाम हॉल में लेकर के नहीं जा पाएंगे Rough Work के लिए, ठीक है। ना तो आपको एग्जाम हॉल में वहां पर इस विद्यालय से जहां पर आपका सेंटर है ना तो वहां से प्रोवाइड कराया जाएगा, अलग से कुछ नहीं मिलेगा आपको, केवल ओ एम आर सीट मिलेगी और साथ ही साथ आपको आपका पेपर मिलेगा। इसके अतिरिक्त आपको वहां से कुछ दिया नहीं जाएगा। तो सर Rough Work आप करोगे कहाँ? डियर स्टूडेंट्स, आपको जब हम पेपर सेंड करते हैं टेलीग्राम पर तो आप देखते होंगे कि जो पेपर हिंदी और इंग्लिश में लिखा रहता है उसके नीचे इतनी जगह रहती है, यहाँ नीचे इतनी जगह रहती है और यहाँ पर बच्चों रफ कार्य लिखा भी रहता है। जब आप पेपर खोलेंगे तो Rough Work, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा स्पेस दिया गया रहता है, वहीं पर आपको रफ करना होता है। बातें समझ में आ रही है? थोड़ा थोड़ा जो स्पेस दिया रहता है वहीं पर आपको Rough Work करना होता है। या जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन दिखा हुआ है तो यहाँ बीच में अगर थोड़ा सा स्पेस है, यहाँ बगल में क्वेश्चन की स्पेस है, तो वहाँ पर आपको Rough Work करना होता है। अलग से आपको वहाँ पर कोई भी पेज या कोई भी कॉपी या इस तरह से कोई मटेरियल आपको वहाँ पर प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। अब हम आपको इत-, इतनी बात तो क्लियर हो गई बच्चों की आपको अलग से वहाँ Rough Work के लिए कोई चीज़ नहीं मिलेगी, आपको उसी पेपर में ही Rough Work करना है, ठीक है। अब बात होती है कि प्रॉपरली हम Rough Work कैसे करें, क्योंकि इतना ज़्यादा स्पेस हमारे पास नहीं होगा और हमारी हैबिट थोड़ी लॉन्ग लगाने की अगर पड़ गई है तो उस सिचुएशन में उतने में हमारा हो नहीं पाएगा सर, तब हम क्या करेंगे? मान लीजिए इतना भी स्पेस है सर वो भर गया हमारा कम ही क्वेश्चन में, then हम लोग क्या करेंगे? तो डियर स्टूडेंट्स, इसीलिए हम अपने स्टूडेंट्स को सजेस्ट करते हैं कि जो Rough Work होगा ना उसको आप लोग हमेशा पेंसिल से करिएगा, ठीक है। पेंसिल से आप Rough Work को करिएगा, पेंसिल और रबर आप लोग लिख लेके जा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर कोई मना करेगा तो उसको आप बता दीजिएगा Rough Work के लिए हम लेके जा रहे हैं। वैसे कोई मना नहीं करेगा, आप पेंसिल और रबर मीन्स इरेजर और उसको आप पेंसिल लेकर के जा सकते हैं, उसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं है। पेंसिल से Rough Work करने से बच्चों फ़ायदा क्या होगा, पेंसिल से Rough Work करोगे, साथ में इरेजर लेकर के जाओगे, एक बार करके उसको मिटा करके फिर से वहीं आप रफ कर सकते हैं। या पेंसिल से एक बार किए थे तो उसी के ऊपर दोबारा पेन से आप कर सकते हो, तो पेंसिल वाले से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोबारा पेन से उससे हम लोग कर पा रहे हैं। बातें समझ में आ रही हैं? तो इसलिए आपको Rough Work, Rough Work करने के लिए ये जो कंडीशन मैंने आपको समझाई इसको आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद अभी एक वीडियो आपको मैं कल और प्रोवाइड कराऊंगा जिसमें आपको समझाऊंगा कि ओ एम आर सीट को सही सही कैसे भरा जाए। जैसे एक क्वेश्चन जो है आप कर लिए, तुरंत उसको ओ एम आर सीट को कलर करें, या सारे क्वेश्चन को एक साथ हम लोग करके तब उसको कलर करें, ये सारी की सारी बातें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी इस वीडियो में मैंने आपको जो बताया Rough Work से रिलेटेड, ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लगा होगा और आपके डाउट सारे के सारे क्लियर करना ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, इसलिए आपके माइंड में जो भी डाउट्स आएंगे वो जरूर क्लियर करेंगे। समझ में आ गई बात आपको? रफ कहाँ करोगे बच्चों? रफ के लिए अलग से पेज ना तो आपको लेके जाना है, ना तो आपको कॉलेज प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। आपको कहाँ Rough Work करना है, वही जो आपका एग्जाम पेपर होगा उसी में कुछ कुछ स्पेस दिया रहता है, या क्वेश्चन के बगल जहाँ भी आपको स्पेस मिलेगा वहाँ पर आपको Rough Work करना होगा। प्रयास आपको ये करना है कि आप पेंसिल से रफ कर वर्क करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। पेंसिल और आप इरेजर वहाँ पर लेकर के चले जाएंगे, जहाँ पर भर जाएगा मिटा करके फिर से वहाँ पर आप लोग Rough Work कर लेंगे। बातें समझ में आ रही हैं? तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।